एक गाव में एक बड़ा साहुकार रहता था। साहुकार बहुत पैसे वाला था। आसपास के कई गाव में उसका बड़ा नाम था। लेकिन इस साहुकार को अपने पैसों का, अपने रुदबे का और अपने नाम का बड़ा ही घमंद था। वो अपने नाम को बनाए रखने क के लिए बहुत ज़्यादा सोचता था और बिना किसी के भावनाओं की कद्र किये वो सब करता था जो उसे लगता था कि करना चाहिए। साहुकार को कई सालों बाद एक संतान प्राप्ती हुई थी। साहुकार ने अपने इस खुशी को मनाने के लिए अपने घर पर एक बहुत बड़ा कार्यक्रम रखा जिसमें उसने आसपास के गाव के सभी श्रीमंत लोगों को और सिर्फ ऐसे रिष्टेदारों को जो पैसे वाले थे बुलाया था। पास के ही गाव में साहुकार की खुद की सगी बहन भी रहती थी क्योंकि इन दिनों उसकी आर्थिक परिस्थिती कुछ अच्छी नहीं थी इसलिए उसने अपनी बहन को तक इस कार्यक्रम के लिए नहीं बुलाया। साहुकार ने जिस कार्यक्रम का आयोजन किया था वह इतना भव्य था और इसके अलावा उसमें इतने प्रसिद्ध और श्रीमंत लोग आने वाले थे कि इस कार्यक्रम की चर्चाएं हर गाव में होने लगी यह खबर उस साहुकार की बहन तक भी पहुंच गई बहन को यह जान कर बहुत ज्यादा खुशी हुई कि इतने सालों बाद उसके भाई को आखिरकार संतान सुख प्राप्त होई गया बहन ने सूचा कि भाई गलती से उसे इस बारे में बताना भूल गया होगा और अपनों को भला कोई न्योता देता है भूली बहन ने अपने भाई के यहां उस कार्यक्रम में जाने की तैयारियां शुरू कर दी जिस दिन वल कार्यक्रम था उस दिन बहन सुबह सुबह ही अपने भाई के घर जाने के लिए निकल पड़ी रास्ते में अपने पुराने म्याले का पड़े देख उसे खयाल आया कि अगर किसी और के घर जाना होता तो म मैं ऐसे कप्टों में जाने की सोचती भी नहीं लेकिन मैं तो मेरे अपने घर, मेरे माई के जा रही हूँ वहां मुझे ये सब सोचने की कोई जरूरत नहीं है। जैसे ही वह अपने माई के पहुची वहां का भव्या आयोजन देखकर वह बहुत खुश हो गई और उसे अपने भाई पर बहुत गर्भ हुआ। वहां पर वह जल्दी से जल्दी अपने भाई को मिलकर उसकी खुशी में शामिल होना चाहती थी। वह तुरंट सीडिया कर घर के अंदर प्रवेश कर गई। उसने देखा कि उसका भाई महमान के तौर पर आये सभी धनाध्या और नामी लोगों का स्वागत करने में वस्त है। बहन जैसे ही अपने भाई की तरफ उससे मिलने के लिए बड़ी उसके भाई की नजरे उस पर पढ़ गई और अपन वहां से चला गया होगा। बहन बाद में अपनी भाई से मिलने गई। भाई ने उसका स्वागत किया और उसे खाना खाने के लिए आग्रह किया। बहन ने सोचा छीक है पहले खाना खा लेती हूँ फिर बाद में आराम से भाई से मिल लूँगी। बहन खाना खाने के पीच उसकी बहन जो पुराने मिले कपड़े पहन कर बैठी थी ये साहुकार से देखा नहीं गया। उसने अपनी बहन को अपने पास बोलवाया, भला बुरा सुनाया और वहां से जाने के लिए बोला। बहन ने अपने सपने में भी नहीं सोचा था कि उसके साथ कभी ऐसा व्यवाहार भी हो सकता है और वह भी उसके खुद के मायके में। अपना अपमान होने के बाद बहन तुरंट अपने घर ससुराल जाने के लिए चल पड़ी। बहन इस बात को पचा ही नहीं पा रही थी कि उसके अपने भाई ने उसके साथ इतना बुरा व्यवाहार किया। उसकी आँखों से आशू नहीं थम रहे थे। रास्ते में उसे अपनी पुरानी दोस्त मिली। उस दोस्त ने उसे रोने का कारण पूछा। हाला कि बहन उसे कुछ भी नहीं बताना चाहती थी लेकिन दोस्त के बार-बार पुछने पर उसने उसके साथ हुई सारी घटना उसे बता दी। उसकी दोस्त एक समझदार महिला थी और काफी प्रैक्टिकल सोचने वाली थी। उसने कहा अगर तुम मेरी बात मानो तो एक दिन तुम्हारा भाई खुद तुम्हें अपने यहां बुलाएगा और तुमसे माफी मांगेगा। बहन ने उसे कहा कि मैं तुम्हारी हर बात मानूँगी बताओ मुझे क्या करना होगा। दोस्त ने कहा कि तुम्हें अपमान को इस दुख को एक दिशा दे दो और कोई ग्रह उद्योग शुरू कर दो, उसमें इतनी मेहनत करो कि उस काम में तुमसे अच्छा कोई भी ना हो। बहन को अपने दोस्त की बात सही लगी, उसने घर पहुँच कर अपने आसू पहुँच कर उसी दिन से एक ग्रह उद्योग शुरू किया। उसने दिन रात मेहनत की, अपने साथ कई और गांव की महिलाओं को जोड़ा और देखते ही देखते उसका ग्रह उद्योग चल पढ़ा। कुछी सालों में आसपास के पचास गांव में उसका नाम और रुद्बा काफी बढ़ गया और अब वह पैसों के मामले में अपने भाई से भी ज्यादा बड़ी बन गई। भाई को भी जब यह पता चला कि उसकी बहन इतनी श्रीमंध हो गई है तो उसने सोचा कि एक बार उससे मिलकर आया जाए। वह जब अपने बहन को उसके घर मिलने पहुचा तो बहन ने उसका किसी राजा महराजा की तरह स्वागत किया। उसके पसंद खाना खिलाया। बहन का ऐसा व्यवहार देखकर भाई को अपनी पिछली गलती का एहसास हुआ इसलिए उसने अपनी बहन को अपने घर होने वाली पूजा के लिए आमंत्रित किया। कुछी दिनों बाद बहन अपने भाई की यहां उस पूजा के लिए पहुच गई। जैसे ही बहन अपने भाई के घर पहुची उसका भाई उसके स्वागत के लिए दरवाजे में ही खड़ा था। बहन अपने महंगी गाड़ी में आई थी उसने बहुत कीमती साड़ी और उससे भी जादा कीमती गहने दागिने पहन रखे थे। बहन का ऐसा ठाठ बात देखकर सिर्फ भाई नहीं बलकि उसका पूरा गाव दंग रह गया। भाई दोड कर आया और बहन की गाड़ी का दरवाजा खोल कर उसे बाहर आने के लिए कहा और बड़े प्यार से उसे पूजा का प्रसाद ग्रहन करने के लिए बुलाया। बहन को इस बार बारा पकवान परोसे गए थे चांडी की थाली में उसे खाना दिया गया था वह साथ में एक सोने की चमच भी रखी गई थी उसके बैचने के लिए बेश कीमती पाट रखा गया था। बहन को यह सब देखकर उसके वह पुराने दिन याद आ गए जब भाई ने उसे बिना खाना खिलाई ही भला बुरा कहकर वापस लोटा दिया था। जब सभी ने उससे पूछा कि वह क्यों ऐसा कर रही है तब बहन ने सब के सामने बताया कि आज जो उसका इतना मान सम्मान हो रहा है वह दरसल उसका नहीं उसके इनी कीमती दागदागिनों और कपडों का हो रहा है। क्योंकि मैं तो अभी भी वही पुरानी साहुकार की बहन ही हूँ अगर कुछ बदला है तो वह मेरी परिस्थिती है। मेरे कपड़े और गहने है। भाई ने अपनी गलती का एहसास होने पर इस बार अपनी बहन के पैर पकड़ कर माफी मांगी। बहन जो पहले भी अपने भाई से निस्वार्थ प्रेम करती थी उसने अपने भाई को माफ कर दिया और उसे गले से लगा लिया। दोस्तों, पैसे सिर्फ हमारे जीवन को सरल बनाने के लिए है जबकि रिष्टे जीवन में मिले किसी वर्दान की तरह है अगर उन्हें सच्छे मन से और निस्वार्थ भाव से निभाए जाए. पैसे खर्च हो जाए तो आप बाद में भी कमा सकते हैं मगर रिष्टे खर्च हो जाए तूट जाए तो दुनिया का सारा धन भी आपको उन्हें वापस नहीं दिला सकता.